गाइस तो आज हम बात करने वाले हैं robots.txt file के बारे में। अगर दोस्तों आप एक ब्लॉग चलाते हो, वेबसाइट या ब्लॉग चलाते हो, तो आपको पता होगा robots.txt file किस तरह से काम करती है। अगर नहीं पता तो कोई बात नहीं, मैं आपको आज बता दूंगा। दोस्तों ये बहुत ज़रूरी है जानना, क्योंकि आजकल जैसे एरर, ये ये वाला एरर बहुत ज़्यादा आ रहा है। एरर तो नहीं कहेंगे हम इसे, लेकिन ये वाला बहुत ज़्यादा दिक्कत कर रहा है, डिस्कवर करंटली not index. तो इससे क्या हो रहा है कि हमारी पोस्ट जो हम लिखते हैं वो गूगल पे इंडेक्स ही नहीं हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं क्रॉल नहीं कर पा रहा है, ठीक है। क्रॉल क्यों नहीं कर पा रहा है, तो ये बता रहा है कि ओवरलोड, आपकी साइट है ओवरलोड हो सकती है या गूगल की, ठीक है। तो इस तरह से ये जो बजट होता है, क्रॉल बजट होता है, उसकी दिक्कत है, सर्वर की दिक्कत है, तो ये दिक्कत बताता है कि इसलिए डिस्कवर करंटली not index हो रहा है, ठीक है। और दूसरा ये हो सकता है दोस्तों, जैसे आपको कुछ चीज़ें नहीं दिखानी है, आप नहीं, नहीं आप नहीं चाहते कि आपकी वेबसाइट की कुछ चीज़ें पब्लिकली दिखे, गूगल पे दिखे, जैसे कोई सर्च करता है तो उसमें आए, ठीक है। तो वो आपको डिसअलाउ करनी पड़ेगी और कुछ चीज़ें अलाउ करनी पड़ेगी, ठीक है। तो इस तरह से जो अलाउ कर रखी होगी तो गूगल उसी को इंडेक्स करेगा। तो इससे क्या होगा, आपका जो क्रॉल बजट होता होता है वो भी सही जगह काम पे आएगा। और फालतू के गूगल इधर उधर के URL वो इंडेक्स नहीं करेगा, क्रॉल नहीं करेगा। तो ये फ़ायदा होता है दोस्तों robots.txt का। आपको क्या करना है, अपनी जो आपका वेबसाइट है, ब्लॉग है, उस पर आ जाना है। यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश लिखना है और यहाँ पे robots.txt लिख देना है, robots.txt, ठीक है। उसके बाद एंटर कर देना है। तो एंटर करने के बाद ये मेरा robots.txt का कुछ मैंने सेट करके रखा है, तो इस तरह से आ रहा है। हो सकता है आपने कुछ ना कर रखा होगा तो इस तरह से आपके केस में इस तरह से आएगा, ठीक है। उसमें क्या लिखा होगा, यूज़र एजेंट, आगे स्टार लिखा होगा, अलाउ, इस तरह से होगा टोटल अलाउ, ठीक है। एक इसका क्या मतलब होता है, यूज़र एजेंट स्टार, इसका मतलब होता है कि सभी यूज़र एजेंट यहाँ पे एक्सेप्ट है, आपने सबको अलाउ कर रखा है, ठीक है। जैसे गूगल का वॉट हो गया, बिंग वॉट हो गया, जितने भी सर्च इंजन के वॉट है या जितने भी टूल के वॉट होते हैं, जैसे एच रेफ हो गया वगैरह वगैरह, तो सबको आपने अलाउ कर रखा है। अगर आप किसी टूल या किसी सर्च इंजन को डिसअलाउ करना चाहते हैं तो यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अलाउ दिख रहा है आपको, तो मैंने इसका मतलब कि आपने अपनी वेबसाइट में हर चीज़ गूगल के लिए अलाउ कर रखी है कि आप आइए हमारी वेबसाइट में और सब कुछ क्रॉल कीजिए, ठीक है। इससे क्या होगा, गूगल को आपकी वेबसाइट में टाइम लगेगा, ठीक है। बहुत सारे URL होंगे तो ये तो पक्का है कि आपका वो प्रॉब्लम आएगा आएगा डिस्कवर करंटली not index. अगर नई वेबसाइट है तब भी आपका प्रॉब्लम आ सकता है। तो आपको क्या करना है, कुछ चीज़ें डिसअलाउ कर देनी है जो गूगल को ज़रूरत नहीं है आपको अलाउ करने की, ठीक है। जैसे मैंने कर रखा है अपने केस में, मैंने क्या कर रखा है यहाँ पे देख सकते हैं आप, डिसअलाउ कर रखा मैंने डब्ल्यू पी एडमिन। तो क्या होता है कि दोस्तों डब्ल्यू पी एडमिन में जब हम wordpress में कुछ काम करते हैं तो उसके URL बनते हैं, ठीक है, जैसे प्लगइन के हो गए या कोई थीम के हो गए, तो इस तरह से URL बनते हैं। कई बार गूगल उनको भी इंडेक्स कर लेता है, तो हमने इसको डिसअलाउ कर दिया कि वो URL index नहीं होने चाहिए। और सर्च, सर्च वाले जो URL बनते हैं वो भी इंडेक्स नहीं होने चाहिए। सर्च वाले किस तरह से काम करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे जैसे मेरी वेबसाइट है, यहाँ पे मैं कुछ आ, सर्च करता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे लोन, ठीक है, लोन के बारे में सर्च कर लिया, लोन क्या है इसको सर्च कर लिया यहाँ पे। तो ये देख सकते हैं आप यहाँ पे इस तरह का URL बन रहा है ना। जो मेरा जो मेन URL है वो तो अलग है, लेकिन ये अलग से URL बना है, ठीक है। तो गूगल क्या करता है, इस URL को भी इंडेक्स करने लग जाता है, क्रॉल करने लग जाता है। तो हमें इस URL की तो ज़रूरत ही नहीं है कि गूगल इसको क्रॉल करे, तो हमें इसे डिसअलाउ करना है अपने robots.txt में। तो मैंने क्या कर रखा है, यहाँ पे सर्च को डिसअलाउ कर रखा है। तो अभी इसी तरह से मैं चाहता हूँ कि कैटेगरी भी मेरी वो क्रॉल ना करे और ना शो हो, तो मैंने यहाँ पे कैटेगरी को डिसअलाउ कर रखा है। अगर दोस्तों आप सीलो स्ट्रक्चर का प्रयोग कर रहे हैं तो आपको कैटेगरी छोड़ देनी है, अलाउ रखनी है, बाकी अदरवाइज़ आपको कैटेगरी भी डिसअलाउ कर देनी है, ठीक है। और टैग्स भी मैंने यहाँ पे डिसअलाउ कर रखे हैं। तो मैंने, आप देख सकते हैं यहाँ पे चार चीज़ें डिसअलाउ कर रखी है। तो कितने सारे URL यहाँ पे मेरे गूगल को कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्रॉल करने के लिए। तो बाकी जितनी भी चीज़ें हैं मैंने अलाउ कर रखी है। बाकी चीज़ों में क्या आएगा, ब्लॉग पोस्ट आएंगे, पेज के URL आएंगे और इमेज के URL आएंगे। बस मैं ये तीनों चाहता हूँ कि वो तीनों इसमें इंडेक्स हो, तो यहाँ पे मैंने बाकी अलाउ कर रखा है। और गूगल को, गूगल के बोर्ड को मैंने यहाँ पे साइट मैप भी दे रखा है कि आप यहाँ पे जाके मेरे जो पोस्ट है और जो पेजेस है उनको इंडेक्स करें। तो इस तरह से आपको कुछ robots.txt अपना एडिट करना है, ठीक है। और बाकी अगर आप अपनी मर्ज़ी से कुछ ऐड या डिसअलाउ या अलाउ करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद आपको ये वाली फ़ाइल एक बना लेनी है, इसको कॉपी करना है, ठीक है, इस तरह की। और इस तरह की नोट पैड में इसको पेस्ट कर लेना, ठीक है। इसको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा इसको, वो आप वहाँ से कॉपी करके और ये जो मेरी वेबसाइट है इसकी जगह अपनी वेबसाइट लिख देना, ठीक है। और साइट मैप देख लेना आपका साइट मैप किस तरह से खुलता है। अगर आपने योस्ट का प्लगइन या रैंक मैथ का प्लगइन इंस्टॉल कर रखा है तो फिर आगे सेम ही होगा। अगर आपने कहीं और से साइट मैप बन, बनवा रखा है तो यहाँ पे URL कुछ और हो सकता है, क्योंकि कुछ में क्या होता है कि site map dot X M L होता है, ये ये वाला पोर्शन नहीं होता है, ये अंडरस्कोर इंडेक्स नहीं लिखा होता है कुछ में, तो वो आपको चेक कर लेना आपका साइट मैप किस तरह से है, ठीक है। और बाकी ये सेम कर देना है। उसके बाद आपको ये फाइल कर लिया, इसको कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद आपको अपनी होस्टिंग के सी पैनल में जाना है, ठीक है। सी पैनल पे आने के बाद यहाँ पे आपको फाइल मैनेजर पे क्लिक करना है और मैनेजर ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको एच टी एम एल में जाना, पब्लिक एच टी एम एल में, ठीक है। तो यहाँ पे मेरी बहुत सारी वेबसाइट है, तो मैं यहाँ पे अपने माई बैंक राडार राडार में चला गया, अपनी वेबसाइट जो मेरी है। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है robot.txt. अगर यहाँ पे या तो आप राइट क्लिक कर लो, इसमें एडिट पे क्लिक कर दो और यहाँ पे एडिट पे क्लिक करो, ये आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये एक ये होगा और एक अलाउ होगा, ठीक है। तो आप इस टोटल को इस तरह से इसको कर लें, ठीक है। यहाँ पे पेस्ट कर दो, पेस्ट करने के बाद इसको सेव चेंज कर दो, ठीक है। अभी तो मैंने कुछ चेंजेस किए नहीं, तो ये आपका सेव हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद इसको क्लोज़ कर देना। तो इस तरह से दोस्तों हम robots.txt file को edit करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और शेयर कर देना, ठीक है। और कुछ और दिक्कत होती है आपको इसके रिगार्डिंग या कोई भी वेबसाइट के रिगार्डिंग तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तो वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।